नमस्कार, The News Post देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रेरणा चौरसिया। राष्ट्रीय स्तर पर खेल नगरी के रूप में अपनी पहचान स्थापित करने वाले गुमला जिले के खिलाड़ियों को जल्द ही एक बेहतर गुणवत्ता वाले स्टेडियम मिलने वाला है। इसके अतिरिक्त पूर्व से निर्मित खेल मैदान को भी विकसित किया जाएगा ताकि खिलाड़ियों की प्रतिभा को निखारा जा सके, साथ ही उन्हें खेल की प्रैक्टिस के लिए एक बेहतर प्लेटफॉर्म दिया जा सके, जहां अभ्यास कर वो अपनी प्रतिभा को बेहतर तरीके से निखार कर देश के लिए गोल्ड मेडल दिलाने का काम करने में सफल हो पाएंगी। गुमला जिले को सम्मिलित बिहार के समय से ही खेल नगरी के रूप में जाना जाता है। ऐसा केवल यह कहावत नहीं है, बल्कि इसे स्थापित करने में जिला के खिलाड़ियों ने काफी मेहनत कर अपनी पहचान बनाई है। जिला के खिलाड़ियों ने न केवल जिला का नाम रोशन किया है, बल्कि कई बार फुटबॉल, हॉकी सहित अन्य एथलीट्स में गुमला के खिलाड़ियों ने राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बना चुकी है। जिला के खिलाड़ियों ने भारतीय फुटबॉल व हॉकी टीम के कप्तानी की भी जिम्मेवारी निभाई है। हाल में ही अष्टम उरांव ने भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान की भूमिका में अपनी प्रतिभा को स्थापित किया है। लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी जिला में एक बेहतर स्टेडियम का निर्माण नहीं हो पाया था। लेकिन वर्तमान डीसी करण सत्यार्थी की पहल के बाद जिला मुख्यालय में मौजूद परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम को बेहतर स्टेडियम के रूप में तैयार किया जा रहा है। जिला के खेल पदाधिकारी मनोज कुमार की माने तो इस स्टेडियम के तैयार होने के बाद एथलीट्स में गुमला के खिलाड़ी काफी बेहतर अभ्यास कर कई मेडल उपलब्ध करवाने में सफल हो सकेंगी। उन्होंने कहा, यह यहाँ के खिलाड़ियों के लिए बहुत बड़ी सौगात होगी।
जैसा कि आप पूर्व से देखते आ रहे हैं कि यहाँ पे विभिन्न खेल योजनाओं का मतलब ये किया गया है और इस ग्राउंड से हमारे सुब्रतो कप में दो साल कंटिन्यू आवासीय प्रशिक्षण केंद्र की बालिकाएं गुमला जिला ही नहीं झारखंड का नाम रोशन किए हैं। उसी के तहत हम जब यहाँ पे पदस्थापित हुए तो देखे कि ग्राउंड की जो पीओपी है, फील्ड ऑफ प्लेइंग एरिया जो है, उसमें तो मतलब पत्थर ये था, पानी जमा हो जाती थी। तो उसको ध्यान में रखते हुए उपायुक्त महोदय को मतलब जब इनके बारे में बताया गया तो उनके निर्देश के आलोक में ये डीपीआर तैयार किया गया है। और ताकि ये जो ग्राउंड आप देख रहे हैं अभी बच्चों को किसी प्रकार से चोट नहीं आए, क्योंकि फुटबॉल में अधिकतर नी इंजरी, एंकल इंजरी होता है, तो जो मिट्टी की मतलब समतल होनी चाहिए और जो नमी होनी चाहिए उसको ध्यान में रखते हुए ये नाली ड्रेन का सिस्टम आप जो देख रहे हैं अभी मिट्टी पूरा जो भराई की गई है, ये अभी हम लोग पूरा तत्पर होकर काम करवा रहे हैं ताकि अच्छे खिलाड़ियों को और आगे बढ़ने के लिए अच्छा ग्राउंड मिल सके।
सर, इस पर तो नेशनल इंटरनेशनल गेम भी खेला जा सकता है।
हाँ, अभी तो हमारी पूरी कोशिश है कि जितने ऊँचे स्तर की प्रतियोगिताएँ हो सके वो हो और अभी हमारा खास करके यहाँ पे राज्य स्तरीय तक प्रतियोगिता की आयोजन की जा सकती है।
क्या नाम हुआ सर का?
जिला खेल पदाधिकारी मनोज कुमार।
जिला प्रशासन की ओर से खिलाड़ियों के अभ्यास के लिए विलंब से ही सही, लेकिन एक बेहतर स्टेडियम की सुविधा उपलब्ध करवाने की सराहनीय पहल की है स्थानीय लोगों ने। जिला प्रशासन की ओर से खिलाड़ियों के अभ्यास के लिए विलंब से ही सही, लेकिन एक बेहतर स्टेडियम की सुविधा उपलब्ध करवाने की सराहनीय पहल की गई है। स्थानीय लोगों ने भी जमकर सराहना की है। लोगों का मानना है कि उन्हें भी जिला में स्टेडियम का अभाव दिख रहा था, लेकिन अब वह पूरा होने जा रहा है, जो तमाम तकनीकी बातों को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है, जो काफ़ी सही है।
बहुत ही खुशी की बात है।
हाँ। पहले
यहाँ से यहाँ से बहुत ही अच्छे अच्छे खिलाड़ी निकल के अपना राज्य के लिए और अपना देश के लिए निकल चुके हैं। और यहाँ पहले यहाँ स्टेडियम था, बहुत ही दयनीय स्थिति था।
पहले क्या था स्टेडियम क्या था?
ये बन जा रहा वो बहुत खुशी की बात है।
हाँ। इसका लाभ मिलेगा?
इस, इसका लाभ यहाँ के खिलाड़ी को मिलेगा और ऐसे ही ऐसे ये खेल नगरी के नाम से ही जाने जाता है।
आप लोग भी बहुत आप लोग भी बहुत दिन से चाह रहे थे।
हम लोग का भी मांग था कि यहाँ स्टेडियम बहुत ही अच्छे बने।
हाँ।
यहाँ जो स्टेडियम है उसका जीर्णोद्धार हो रहा है। ये बड़ा खुशी का बात है कि गुमला जो खेलों की नगरी कहा जाता है, यहाँ पर अच्छी एक से एक बढ़कर खिलाड़ी यहाँ से निकले हुए हैं, लेकिन एक ढंग का यहाँ स्टेडियम नहीं देखा जाता। जो स्टेडियम थे वो भी क्वालिटी नहीं थे, बरसात में पानी उनी जम जाता था, गड्ढे वगैरह थे। उसको एक बेहतर स्टेडियम के रूप में बनाने के यहाँ देखा जा रहा है, जिला प्रशासन के द्वारा प्रयास किया जा रहा है। इस पर काफ़ी अच्छा काम किया जा रहा है, ग्राउंड को समतलीकरण किया जा रहा है, पानी निकासी की व्यवस्था की जा रही है। तो ऐसा माना जा सकता है कि आने वाले समय में काफ़ी अच्छा यहाँ स्टेडियम बनेगा और यहाँ के जो खेल नगरी है, यहाँ के खिलाड़ियों को इससे प्रोत्साहन मिलेगा और यहाँ अच्छे अच्छे खिलाड़ी यहाँ से निकलेंगे भी।
पहले क्या दिक्कत होती थी स्टेडियम में?
अक्सर यहाँ बरसात के दिनों में खासकर पानी उनी जम जाता था, गड्ढे हो जाते थे, खिलाड़ियों के लिए समतल मैदान नहीं मिल पाता था, वो ग्राउंड नहीं मिल पाता था जिस तरह का उन्हें नेशनल या इंटरनेशनल खेल के लिए तैयार होना चाहिए था, उस तरह का ग्राउंड उन्हें यहाँ नहीं मिल पाता था।
लेकिन स्टेडियम बन जाने से
स्टेडियम बन जाने से उन लोगों को जो अपना जो जब बाहर जब खेलने जाते हैं, उन्हें जिस तरह का ग्राउंड मिलता है उस तरह का ग्राउंड यहाँ अपने होम टाउन में ही मिल जाएगा, उन्हें प्रैक्टिस करना आसान होगा।
क्या नाम है?
इस स्टेडियम को निर्माण करवाने वाले संवेदक हरजीत की माने तो पहले उन लोगों ने मैदान की पुरानी मिट्टी को तीन फीट तक निकालने का काम किया। उसके बाद खेल विभाग के निर्देश के अनुसार बाहर से मिट्टी लाकर यहाँ भर दिया गया है। साथ ही ट्रैक के चारों तरफ नली बन रहा है ताकि स्टेडियम में पानी जमा ना हो सके। वहीं पंजाब से स्पेशल किस्म का घास मंगवाकर लगवाया गया है, जिससे खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्टेडियम जैसा मैदान मिल सके, जहां बेहतर तरीके से वे अभ्यास कर सके।
इस साल बहुत ही रुचि रखते हुए खिलाड़ियों को ध्यान में रखते हुए, चूँकि गुमला एक खिलाड़ियों का शहर हुआ करता है। इसको ध्यान में रखते हुए इस मैदान का कायाकल्प किया जा रहा है, जिसमें कि आने वाले दिनों बरसात के काफ़ी पानी जमा हो जाता था। अब ग्राउंड को सुचारू रूप से बनाया जा रहा है, जिसमें इंटर ये नाली दिया जा रहा है, जिसमें पानी बाहर निकल जा सके, कीचड़ नहीं हो, पानी जमाव नहीं हो, खिलाड़ी अपने ढंग से अच्छा प्रदर्शन कर सके।
हाँ, यानी खेल मैदान पूरी बेहतर तरीके से।
बहुत तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से बनाया जा रहा है।
इसमें और क्या क्या होना है अभी?
ये ग्राउंड बनाया जा रहा है, इसमें इंटर नाली है, आउटर नाली है, पुलिस एथलीट लोगों के तोड़ने के लिए वो बाहर से वो बनाया जा रहा है, वो ट्रैक बनाया जा रहा है, जिसमें वो अपना प्रैक्टिस अच्छे से कर सके। आने वाले कुछ दिनों में बरसात भी हुई, पाँच छः बरसात आ चुकी है, लेकिन स्टेडियम सुचारू रूप से बहुत ढंग से अच्छे से पानी का बहाव हो रहा है, बहुत अच्छे से ये अभी ग्रासिंग भी इसमें लगाया गया है, जो ग्रास उगेगा अभी इसमें, यह बहुत अच्छा है खेलने के लिए, सुचारू रूप से बहुत बढ़िया स्टेडियम कहलाएगा।
कब तक बन कर तैयार हो जाएगा?
इसमें और पंद्रह बीस दिन का समय लगेगा।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हरजीत सिंह।